हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई के अंदर व्यस्त होंगे। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेके आया हूं क्लास ट्वेल्थ का और क्लास इलेवेंथ का फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का कंप्लीट NEET syllabus, जो कि रिड्यूस्ड सिलेबस है, उसकी ये पीडीएफ है, जो कि ओरिजिनल पीडीएफ है। आप इसके अंदर देख सकते हैं। ये जो पीडीएफ जो फाइल है, इसको वन मिनट बेटा, तो ये जो हमारी पीडीएफ फाइल है इसको रिलीज़ किया गया है 6 अक्टूबर को, ठीक है, 6 अक्टूबर 2023 को। तो पीडीएफ फाइल आज जब तक हमारे पास कोई लीगल नोटिस नहीं आता है तो हमारी कोई भी वीडियो आपके पास नहीं आती है। तो ऐसे ही किसी की भी जो वीडियो उठा के या किसी की भी जो पीडीएफ उठा के हम ऐसे प्रोवाइड नहीं करते हैं। तो लीगल नोटिस के साथ जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का सिलेबस रिड्यूस जो हो चुका है तो उसकी यहाँ पर हम पीडीएफ दिखाने जा रहे हैं। अगर आपको लगता है आपके लिए ज़रूरी है और जो स्टूडेंट्स जो हैं जो एलेवेंथ क्लास में हैं और जो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ क्लास में हैं, आगे नीट का एग्ज़ाम देने वाले हैं, आपको पता है कि नीट के लिए जो एनसीईआरटी की जो बुक्स हैं उनके अंदर पहले से ही सिलेबस को रिड्यूस कर दिया गया था, लेकिन नीट के लिए क्लियर नहीं हुआ था कि सिलेबस जो है, जो रिड्यूस जो सिलेबस हुआ है वो आगे के लिए मीन्स कंटिन्यूअस है या नहीं है, या फिर ओल्ड पैटर्न से ही नीट का सिलेबस आने वाला है। तो इसमें इस नोटिस के अनुसार जो आपका 6 अक्टूबर को रिलीज हुआ है, ठीक है, ये आपका under graduate medical education board के द्वारा किया गया है। तो यहाँ पर जो 6 अक्टूबर को किया गया है, इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए सिलेबस दे रखा है। तो सिलेबस को आप देख सकते हैं, ये सिलेबस है नीट यूजी का 2024 के लिए ये सिलेबस दे रखा है। सबसे पहले फिजिक्स का है, तो इसमें जो भी सिलेबस को इंक्लूड कर रखा है, चाहे वो फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, बायो का हो, वो आपका एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही क्लासेस का सिलेबस है। तो आप के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। आप चाहें तो इसके लिए स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वरना डिस्क्रिप्शन में हमने आई बटन पर link दे रखा है, आप वहां से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। और ये जो मैं आपको पीडीएफ दिखा रहा हूँ, इसकी आप पीडीएफ भी हमारे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया फिजिक्स का सिलेबस। साथ साथ आगे आने वाला है ऑप्टिक्स, इसकी यहाँ पर यूनिट्स है, ये हो गया। इसके बाद हमारे पास ये जो सिलेबस है आगे है केमिस्ट्री का।
ये केमिस्ट्री का सिलेबस है, ठीक है। स्टार्टिंग में इलेवंथ की यूनिट्स यहाँ पर दे रखी हैं, उसके बाद फिर ट्वेल्थ की यूनिट्स आएंगी, केमिकल बॉन्डिंग और मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स, ठीक है, थर्मोडायनामिक्स, ये सभी इलेवंथ की यूनिट्स है। सॉल्यूशन है, इक्विलिब्रियम है, ठीक है, रेडॉक्स रिएक्शन है, केमिकल काइनेटिक्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कुछ ट्वेल्थ की भी यूनिट्स हैं, ये भी हमारे पास ट्वेल्थ की यूनिट्स के अंदर इंक्लूड किया गया है। और यूनिट नाइन ये हमारे पास इलेवंथ के लिए है, ये भी टेंथ यूनिट इलेवंथ के लिए है। तो इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों का सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। आप बहुत ही अच्छी प्रकार से इसको देख सकते हैं, बिल्कुल एकदम क्लियर pdf है, ओरिजिनल pdf है, हाइड्रोकार्बन्स के साथ ऑर्गेनिक कंपाउंड। अब हमारा जो मेन जो सब्जेक्ट है जिसके लिए आप हमसे जुड़े हुए हो उसका सिलेबस आने वाला है, इसको आप देख सकते हैं। इसका सिलेबस क्या है, यहाँ पर आ गया बायोलॉजी, ये हो गया बायोलॉजी का। तो first unit diversity in the living world है, इसके हमारे चार चैप्टर्स हैं, चारों चैप्टर्स जो हैं इनके अंदर आप देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक्स आपको करने हैं, उसी के अकॉर्डिंग उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर प्रिपरेशन जो है अपनी करनी है। ये सेकंड यूनिट हमारी दे रखी है, ये थर्ड यूनिट हमारी दे रखी है, ये हो गया प्लांट फिजियोलॉजी के लिए, तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। प्लांट फिजियोलॉजी यहाँ कंप्लीट हो जाती है। और ये हो गया ह्यूमन फिजियोलॉजी के लिए, तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम वाला जो चैप्टर है, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन वाला, वो रिड्यूस्ड किया गया है। तो ओरिजिनल एकदम pdf है, सारे सारे चैप्टर्स यहाँ पर जो है इंडिकेट्स कर रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप, ये हो गया ट्वेल्थ का सिलेबस यहाँ से स्टार्ट हो जाता है बेटा। तो आप इसकी जो है pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारे telegram channel से, उसका link मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दूंगा। वैसे भी आपको पता होना चाहिए, आप काफ़ी टाइम से हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, तो CRsinghsir जैसे ही आप जो है टेलीग्राम के अंदर सर्च करते हैं तो आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी ये यूनिट है, आगे इकोलॉजी है बेटा, ठीक है, इकोलॉजी इसकी लास्ट यूनिट थी। Thank you, thanks for watching this video. आगे हम बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज आपके लिए लेने के लिए लेके आ रहे हैं, तो आप जो है ज़रूर हमसे जुड़े रहें। Thank you, thanks for watching.